हेलो दोस्तों, आज हम लोग जिस प्रश्न पे डिस्कस करने जा रहे हैं उसको कल मैंने पोस्ट किया था और प्रश्न ये है कि वह सिद्धांत जो जनसंख्या में वृद्धि को विकास के चरणों से जोड़ता है। यहाँ पे आप लोगों को की टर्म जो मिला है वो है कि किसने विकास के चरणों से, या ऐसी कौन सी जनसंख्या वृद्धि की थ्योरी है जो कि विकास के चरणों से जोड़ के बताता है, तो इसको क्या कहते हैं, किस रूप में जाना जाता है। धन प्रवाह का सिद्धांत, माल्थस का सिद्धांत, जनसंख्या संक्रमण का सिद्धांत, सामाजिक कोशिका सिद्धांत। यहाँ पे हम लोग बाकी का डिस्कस नहीं करेंगे, फिर कभी अगले लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे जिस ऑप्शन में आप लोगों को कन्फ्यूज़न है उसको हम लोगों को डिस्कस कर लेना ज़रूरी है। मेजॉरिटी ने आंसर दिया है माल्थस का सिद्धांत, जो कि एक गलत आंसर है। करेक्ट आंसर है जनसंख्या संक्रमण का सिद्धांत। अब ये क्या होता है, तो हम लोग माल्थस का सिद्धांत क्या होता है इसको भी डिस्कस कर लेंगे और जनसंख्या संक्रमण का सिद्धांत क्या होता है इसको भी डिस्कस कर लेंगे, तो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि इन दोनों में बेसिक डिफरेंस आखिर में क्या है। यहाँ पे मैंने एक यहाँ से ऑनलाइन मैं सोर्सेज से ली हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि demographic transition is a concept coined by Warren S Thompson 1929 में। यहाँ पे डेमोग्राफिक ट्रांजिशन जो है इसी को जनसंख्या संक्रमण हिंदी में कहते हैं। तो डेमोग्राफिक जो ट्रांजिशन होता है इस कॉन्सेप्ट को क्वाइंड किया गया था, मतलब किसके द्वारा ये शब्द ही उत्पन्न किया गया है, तो ये वारेन एस थॉम्सन है। आप लोगों को विभिन्न जो परीक्षाएं होती हैं, खास करके जो जनसंख्या पे आता है प्रश्न, उसमें आप लोगों ने ये नाम सुना होगा वारेन एस थॉम्सन का। तो इन्होंने डेमोग्राफिक ट्रांजिशन अर्थात जनसंख्या संक्रमण जो शब्द है इसको कॉइन किया था, अर्थात इसको शब्द को की उत्पत्ति की है या फिर गढ़ा है। यहाँ पे दिया गया है कि and later popularised by Frank W Notestein, जो कि 1945 में इन्होंने इसको पॉपुलाइज किया था। बाद में इसको काफ़ी हद तक पॉपुलाइज करने का काम इन्होंने फ्रैंक डब्ल्यू नोटेस्टीन ने किया है। ये 1945 में करते हैं। ये नाम भी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछ दिया गया है। तो ये दोनों नाम आप लोगों को थॉमसन को भी याद रखना है और नोटेस्टीन को भी रखना है। थॉमसन ने इसको क्वाइन किया था, अर्थात इस शब्द को गढ़ा था, और इसको आगे चल के पॉपुलाइज करने का काम नोटेस्टीन ने किया था। अच्छा, इन्होंने किया क्यों था? To describe a historical process of changes that explains trends in birth, deaths and population increase in today's industrialized civilization, particularly European societies.
यहाँ पे अब हम लोग समझेंगे कि आप लोगों को ये इंग्लिश में है, अगर नहीं समझ में आता है कोई दिक्कत नहीं है, मैं इसको टोटली हिंदी में इसको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि इस शब्द को गढ़ने का काम वारेन एस थॉम्सन ने किया था। मैं हिंदी में भी लिख देती हूँ, वारेन एस थॉम्सन ने किया था। इसको पॉपुलाइज करने का अर्थात इसको आगे और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करने का काम फ्रैंक फ्रैंक डब्ल्यू नॉटस्टीन ने किया था। तो ये दो नाम आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा, वैरन एस थॉम्सन और फ्रैंक डब्ल्यू नॉटस्टीन। अच्छा, इन्होंने आखिर में किया ही क्यों था? तो ये समझना चाह रहे थे कि जो एकदम शुरुआती से हमें दिखता है समाज, उसमें आखिर में जो विकास हुआ है वो किन किन चरणों में और कैसे हुआ, आखिर में उनमें क्या डिफरेंस हुआ जनसंख्या के रेफरेंस में, कि कितनी मृत्यु दर रही, कितनी जन्म दर रही, और इसके कारण से जनसंख्या में जो वृद्धि हमें आज के स्टेज में दिखाई देती है, जो कि ये इंडस्ट्रियलाइज्ड सिविलाइजेशन हमको दिखाई दे रही है, जहाँ पे पूरी तरह से लोग इंडस्ट्रीज बेस्ड हो गए हैं और पूरी तरह से अगर बोलें तो शिक्षित हैं, टेक्नोलॉजी है सबके पास, अगर देखें तो बहुत ज़्यादा पहले से अवेयर हो गए हैं। तो आखिर में यहाँ तक पॉपुलेशन जो बढ़ के आई है उसके पीछे क्या कंडीशन रहा, किस प्रकार की मृत्यु दर रही, किस प्रकार का जन्म दर रहा और उससे पॉपुलेशन किस प्रकार से बढ़ी है। स्पेशली इन्होंने जो है यूरोपियन सोसाइटी के रेफरेंस में इसे दिया था। तो अब हम लोग दोनों को डिटेल में समझेंगे कि आखिर में माल्थस का सिद्धांत क्या है और Jansankhya संक्रमण का सिद्धांत क्या है। करेक्ट आंसर तो आप लोगों को क्लियर हो गया, लेकिन इसको हम लोग डिटेल में समझ लेते हैं। यहाँ पे आप लोगों को एक ग्राफ दिख रहा है, यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं, ये जो है ये रिसोर्सेज की बात करता है, ये रिसोर्सेज की बात करता है। रिसोर्सेज मीन्स होता है संसाधन, संसाधन। और ये जो है ये जनसंख्या की बात कर रहा है, जनसंख्या। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो हरी वाली जो एरो है वो रिसोर्सेज को दिखा रहा है और जो आ, लाल वाली जो आपको एरो दिख रही है ये हमारी लाइन जो है पॉपुलेशन को अर्थात जनसंख्या को दिखा रहा है। माल्थस ने कहा था कि समय के साथ, समय के बढ़ने के साथ साथ हमारे जो संसाधन हैं ये तो एक रेखीय दिशा में आगे को बढ़ता रहेगा, लेकिन जनसंख्या की स्थिति क्या है? जनसंख्या जो है पहले तो कम रही, आप लोग यहाँ देख सकते हैं इस ग्राफ पे, चूँकि हम जनसंख्या को देख रहे हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि पहले तो ये कम रही, यहाँ तक आते आते ये सडन बढ़ना शुरू कर दिया और इसके बाद से ये अचानक ही जनसंख्या जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ गई। इन्होंने यहाँ पे ये जहाँ पे रिसोर्सेज और जनसंख्या का ग्राफ कट करता है एक दूसरे को, इसी को इन्होंने पॉइंट ऑफ क्राइसिस कहा है। अर्थात इन्होंने कहा है कि यहाँ से क्राइसिस की, अर्थात जो एक किसी को भोजन नहीं मिल रहा है, किसी को पूरी तरीके से जो एक प्रकृति के संसाधन होने चाहिए वो नहीं मिल रहे हैं, तो वो क्राइसिस की कंडीशन हमें यहाँ से देखने को मिल जाएगी। क्योंकि रिसोर्सेज हमारे जो हैं, संसाधन जो हैं वो तो हमारे सीमित रहेंगे, एक रेखीय दिशा में बढ़ेंगे, लेकिन जनसंख्या जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ जाएगी। और जब जब जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ेगी तो उन हर किसी को जो रिसोर्सेज हैं या फिर जो प्राकृतिक संसाधन है वो उपलब्ध नहीं होंगे और इसलिए ये जो क्राइसिस की स्थिति है वो उत्पन्न हो जाएगी। तो ये आप लोगों का माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत था। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि demographic transition theory इसे कहते हैं, demographic transition theory, ओके, यही हमारा Jansankhya Sankraman Siddhant है, Jansankhya Sankraman Siddhant. अब हम लोग इसको एक बार डिटेल में समझते हैं, एक बार आप लोग ध्यान से समझिए। ये ग्राफ आप लोग माइंड में रखिए सेट कि ग्राफ कैसा है। इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं नेट के एग्ज़ाम में, एवरी सेशन में कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछ दिया जाता है इससे। तो अगर आप लोगों को ग्राफ समझ में आ जाएगा तो आप लोगों को याद भी करने की ज़रूरत नहीं है कि किस समय में क्या स्थिति होती है। पहली स्थिति हम लोग देखेंगे यहाँ पे, एकदम स्टार्टिंग से देखेंगे। यहाँ से ये प्री डेवलपमेंट का पीरियड है। यहाँ पे हमको तीन चार स्टेजेस में हमको दिखेगा कि किस प्रकार से जो मानव समाज है वो एकदम शुरुआती दौर से और आज के अर्थात प्री डेवलपमेंट, जहाँ पे अभी डेवलपमेंट नहीं हुआ था, विकास नहीं हुआ था, उससे पहले की स्थिति क्या थी और आज जो है कि विकास हो चुका है अच्छे से, आज की स्थिति तक कैसे पहुँचा है। तो इसको आ, यहाँ पे एक स्टेज आप लोग देख रहे हैं, दो, तीन, चार, चार स्टेज में आप लोगों को ये देखने को मिलता है। आखिर में इसमें किस प्रकार से हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं, कैसे एक दूसरे को बर्थ रेट, डेथ रेट और पॉपुलेशन जो है इफेक्टिव करती है, तो उसको हम लोग समझेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसको हम लोग बहुत ही आराम से एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। एक आदिम समाज को आप लोग ले लीजिए जहाँ पे डेवलपमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं थी। अगर माइंड में आप लोग पहले उसको सेट कर लीजिए तो फिर उससे संबंधित क्या स्थितियाँ थी उसको हम लोग समझेंगे और फिर उसी पे हम लोग इसको अप्लाई करके देखेंगे। अब आप लोग समझिए कि एक आदिम समाज था, उस समय में पॉपुलेशन जो है वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी। ये आप सभी को ही पता है कि जो पहले का समाज, आज से 200 साल पहले आप लोग चले जाइए तो उस समय में जो जनसंख्या है वो बहुत ज़्यादा नहीं थी, उतने ज़्यादा लोग जागरूक भी नहीं थे, प्रकृति के बारे में उतनी ज़्यादा जानकारियाँ भी नहीं थी, उतनी ज़्यादा अगर देखें तो अर्थव्यवस्था भी विकसित नहीं थी। हमें जो एक किस प्रकार से संतुलित आहार लेना चाहिए या हमारी एक अच्छी तरीके की हेल्दी लाइफ स्टाइल होनी चाहिए वो भी उन्हें नहीं पता था। तो आप लोग देख सकते हैं कि उस समय में बर्थ रेट अर्थात जो जन्म दर है, ये एक मिनट, जो हरी वाली लाइन है इसको जन्म दर है ये, इससे हम लोग समझेंगे, और जो ये लाल वाली लाइन है ये हमारी मृत्यु दर है। अब इन दोनों से हम लोग समझते हैं। और जो ये आप लोगों को ऑरेंज लाइन दिख रही है नारंगी रंग की, ये हमारी जनसंख्या है। अब इससे हम लोग क्लियर करते हैं। जन्म दर उस समय बहुत ज़्यादा थी, मृत्यु दर भी बहुत ज़्यादा थी। क्यों? क्योंकि उस समय मेडिकल फैसिलिटी भी बहुत ज़्यादा नहीं थी। जब आप लोगों को पता है कि कुछ इस प्रकार की अगर नेचुरल अगर क्राइसिस कुछ आती थी या कुछ बीमारियां ऐसी आ जाती थी तो पूरा गांव का गांव साफ हो जाता था। तो इस प्रकार से जन्म दर भी बहुत ज़्यादा था क्योंकि लोग अवेयर नहीं थे। बहुत बड़ी बड़ी फैमिली होती थी, एक एक अगर परिवार में देखेंगे तो एक एक पर्सन से दस दस बारह बारह बच्चे होते थे। तो इस प्रकार से बर्थ रेट भी बहुत ज़्यादा थी और उसी प्रकार से जो डेथ रेट है अर्थात मृत्यु दर है वो भी बहुत ज़्यादा थी। जनसंख्या हमारा जो है वो एक आ, कहेंगे संतुलित अवस्था में, मतलब निचले स्तर में हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे चूँकि बहुत ज़्यादा लोग अगर जन्म लेते भी थे तो बहुत ज़्यादा लोगों की मृत्यु भी होती थी। इस प्रकार से जनसंख्या जो है वो कम थी और बैलेंस्ड कंडीशन में थी। दूसरा ग्राफ जब हमारा आता है तो ये हाँ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि दूसरे ग्राफ में जनसंख्या हमारी धीरे धीरे बढ़ रही है। इसके पीछे रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि मृत्यु दर हमारी घट गई। आप लोग यहाँ देख सकते हैं मृत्यु दर का ग्राफ जो है वो नीचे जा रहा है।
मृत्यु दर हमारी घट गई, इसका अर्थ क्या है? अर्थात जब हमारे सामने टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत अच्छी आ गई, मेडिकल फैसिलिटी बहुत अच्छी आ गई, हमारे इकोनॉमी कंडीशन जो थे वो बहुत अच्छे हो गए, हम अच्छे से अपने भोजन या संतुलित आहार करने लगे, हम अपनी खुद का टेक केयर अच्छे से करने लगे, ध्यान रखने लगे, तो स्वास्थ्य में काफ़ी ज़्यादा हमें सुधार देखने को मिला और इसके कारण मृत्यु दर जो है वो काफ़ी घट गया। मृत्यु दर क्या होता है? अगर एक हज़ार जनसंख्या है तो उसमें कितने लोग डेथ हो रही है, वही हमारी मृत्यु दर कहलाती है। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो मृत्यु दर है वो तो हमारी घट गई, अर्थात बहुत ही कम लोग मर रहे हैं, लेकिन उस समय चूंकि जन्म दर हमारी वैसे की वैसे ही रही, अर्थात जन्म जो दर है वो बढ़ी हुई थी और वो बढ़े ही कंडीशन में है, उसमें कोई हमें जो एक बोलेंगे कि घट रही है ऐसा कुछ भी साइन नहीं दिख रहा था। मृत्यु दर लेकिन घट गई है। तो आप लोग देख सकते हैं कि चूंकि जन्म दर हमारा हाई है, मृत्यु दर हमारा कम हो रहा है, उसके बावजूद चूंकि जन्म तो हो रहा है लेकिन मरने वालों की संख्या कम है। आप लोग ये समझिए, जैसे मान लेते हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा जन्म ले रहे हैं, लेकिन जो स्वास्थ्य की जो सुविधा है या मेडिकल फैसिलिटी है वो हमें बहुत अच्छी मिल रही है, तो जितने भी एक बुज़ुर्ग लोग हैं उनकी डेथ कम हो रही है। तो आप लोग देखेंगे कि बुज़ुर्ग जो बुज़ुर्ग हैं वो भी हमारे साथ हैं और नए जन्म भी हो रहे हैं, तो क्या है, जनसंख्या जो है हमारी बढ़ती हुई दिखेगी। तो इसके कारण हमें जनसंख्या जो है ये यहाँ पे बढ़ती हुई दिख रही है। अगला कंडीशन जो आता है उसमें हम लोग देखते हैं तीसरे स्टेज में, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हाई बर्थ रेट और फॉलिंग डेथ रेट की कंडीशन होती है, लेकिन इसमें भी जनसंख्या हमें बढ़ते हुए दिखती है। इसी को आप लोग देखेंगे तो ये जो है आ, ये वाला स्टेज जो होता है इसको हम सेकेंड स्टेज मानते हैं, ये हमारा फर्स्ट स्टेज है, ये थर्ड स्टेज है और ये हमारा फोर्थ स्टेज है। तो ये हम देखेंगे कि सेकेंड स्टेज और थर्ड स्टेज, इस दोनों को अगर आप देखिए तो जनसंख्या जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अब ये कैसे हो रहा है, यहाँ पे आप लोग ये देखिए कि हमारी मृत्यु दर जो है वो बिल्कुल स्टेबल कंडीशन में हो गई, अर्थात हमें इतनी अच्छी सुविधाएं मिल रही हैं, इतना सब कुछ हमारा डेवलप्ड कंडीशन में दिख रहा है कि हमें जो डेथ रेट देखने को मिल रहा है उसमें काफ़ी सुधार हो गया। डेथ रेट बहुत ही कम हो गया, बहुत ही कम संख्या में लोग मर रहे हैं। लेकिन जो आ, और जो जन्म दर है ये भी हमें दिख रहा है कि घट रहा है। जन्म दर में हमारे घट रहा है, लेकिन डेथ रेट जो है, मृत्यु दर है, वो स्टेबल है। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं, जैसे मान लेते हैं कि जो मृत्यु दर है एक मिनट, मैं इसको एक नए पेज पे हम लोग अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। ये मान लीजिए कि मृत्यु दर जो है वो हमारी कांस्टेंट है, अर्थात लोग बहुत ही कम मर रहे हैं या न के बराबर हो रही है मृत्यु। जन्म दर है वो हमारी घट गई, हम उसको देख रहे हैं कि वो घट गई है। तो क्या होगा इससे? इससे जनसंख्या जो है वो हमारी मृत्यु दर से, चूँकि हम बहुत ही कम लोग मर रहे हैं तो वो हमारा स्टेबल कंडीशन में अर्थात लोग दिख रहे हैं, और जन्म दर है जो वो हमारी थोड़ी घटते हुए दिख रही है। लेकिन चूँकि जनसंख्या में हमारे जो ये ग्राफ दिखा रहा है कि डिफरेंसेस हमें देखने को मिलता है कि ये बढ़ने के कंडीशन में है, तो इस समय में ही इसी स्टेज में फासला इतना ज़्यादा हो जाता है बर्थ रेट और डेथ रेट से जनसंख्या का कि जनसंख्या जो है वो हमें बढ़ते हुए ही यहाँ तक दिखाई देगी। अर्थात यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं, हालांकि कुछ स्टेज आने के बाद ये कांस्टेंट हो जाती है जनसंख्या। ये देखने को आप लोगों को होगा कि जब हमारा मान लीजिए कि मृत्यु बहुत ही कम से कम हो रही है, जनसंख्या जो है वो स्लोली स्लोली जो जन्म दर है वो हमारा धीरे धीरे घट रहा है, तो उसी रेशियो में हम देखेंगे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ज़्यादा है तो उसी रेशियो में जनसंख्या हमारा बढ़ रहा है। यहाँ पे जैसे जैसे आया ये घट रहा है, ये धीरे धीरे स्लोली स्लोली कंट्रोल हो रहा है। ये हमारा जैसे जैसे घटता जा रहा है यहाँ पे कंट्रोल होता जा रहा है। ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ घटा और यहाँ पे जनसंख्या हमारा जो है वो बिल्कुल स्टेबल कंडीशन में आ गया है। तो ग्राफ ये बता रहा है कि हमारी जन्म दर है वो धीरे धीरे घट रही है, मृत्यु दर को एकदम कांस्टेंट रखते हैं, उसमें कोई परिवर्तन हमें नहीं देखने को मिल रहा है, अर्थात वो स्टेबल कंडीशन में है। जन्म दर हमारी स्लोली स्लोली घट रही है, जो कि ट्रांजिशन के कंडीशन में, संक्रमण की स्थिति में है जनसंख्या, तो जनसंख्या हमारी बढ़ रही है क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे ग्राफ जो है वो जन्म दर का हाई है। जैसे जैसे जन्म दर हमारी कम होती जाएगी वैसे वैसे जनसंख्या हमारा कांस्टेंट हो जाएगा। और ये इसको इन्होंने माना है कि स्टेबल डेथ रेट होता है और फॉलिंग बर्थ रेट होता है। ये तीसरा स्टेज होता है। ये जो कंडीशन होता है आप लोगों को जनसंख्या का दिख रहा है, यही हमारा संक्रमण की स्थिति है, संक्रमण की स्थिति है। इन्होंने ऐसा कहा था कि आगे की स्थिति जो है, जैसे कि डेवलप्ड जो कंडीशन हो जाएगा, पूरी तरह से विकसित हो चुका है, उस समय में हमारी जो आ, ये सॉरी जो जन्म दर है और जो मृत्यु दर है वो दोनों हमारी कांस्टेंट हो जाएगी, अर्थात एक स्टेबल कंडीशन में रहेगा कि हाँ आज का हम लोग देख ही रहे हैं, फिर भी बहुत सारे अगर वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखें तो एक बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, या इतना ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं दिखाई देती है। और जो हमारी मृत्यु दर है, चूँकि अच्छी मेडिकल फैसिलिटी मिलती है और अच्छी तरीके से हम अपने लिए भी जागरूक हैं लेके हर चीज़ को, तो अगर हम देखेंगे कि मृत्यु दर भी हमें स्टेबल देखने को मिलती है, इसमें कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है, और जन्म दर भी साथ ही साथ स्टेबल है। तो इसकी वजह से जो जनसंख्या हमें देखने को मिलेगी वो चूँकि ज़्यादा हो चुकी है, लेकिन वहीं पे वो स्टेबल कंडीशन में आगे को बढ़ती रहेगी। तो इस प्रकार से जो नॉटस्टीन थे इन्होंने ये समझाने की कोशिश की थी कि किस प्रकार से जो समाज है वो प्री डेवलपमेंट अर्थात जो विकास के पूर्व विकास की जो स्थिति रही और उससे विकसित कंडीशन में किस प्रकार से आता है वो, तो ये हमारे विभिन्न स्टेजेस में आया है। और ये जो थ्योरी है ये जनसंख्या के जो भी सिद्धांत बने हुए हैं, जनसंख्या वृद्धि के जो सिद्धांत हैं, अब हम लोग प्रश्न पे आते हैं कि जो भी जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत हैं उनमें ये सबसे जो नवीन सिद्धांत बोला जा सकता है Jansankhya संक्रमण का सिद्धांत है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज का जो ये क्वेश्चन था इसमें जो आप लोगों को कंफ्यूजन था कि माल्थस का सिद्धांत है या फिर Jansankhya संक्रमण का सिद्धांत है, तो आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट आज क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं क्लियर हुआ होगा तो आप लोग हमें बताइएगा, हम फिर से एक बार आप लोगों को फिर से इससे इसी किसी और भी क्वेश्चन पे लेके और डिस्कस हम लोग कर लेंगे। Thank you.